असलाम अलेकुम यूवर्स कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूँ आप लोग खेरी अच्छे होंगी और आप लोगों की दुआउं से मैं भी खेरी अच्छे हूँ आप देख रहे हैं निम्राज फूब इसकवरी और मैं लेकर आती हूँ हारोज आपके लिए अमेजिंग रेस प्राथा वह भी लच्छा प्राथा अलू वाला और इतना क्रिस्पी इतना जबरजस्त इतना यमी बनेगा ना कि अगर आप आलू वाला प्राथा इस तरीके से देख लेंगे ना वीडियो को तो आप दुबारा हमेशा इसी तरह से बनाया करेंगे तो चलिए फिर चलते है रेसिपी की तरफ बिसमिला पट कर बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले तो हमें डू गोन नी होगी अच्छा यहां पर जॉब डू है आप जो हम गंदम के आटे से बनाते हैं वैसे भी बना सकते हैं लेकिन अगर आप इसे मैदे से बनाएंगे तो यह ज़्यादा ज जाते हैं तो कोई मसला नी उसके बाद बेरीज के अंदर ना कलवंजी आट किया है जो के इतना जबर्दस टेश्ट देगी बहुत ही जबर्दस टेश्ट देगी और हमारी सेहत के लिए भी बहुत ही परफेक्ट होती है तो अगर आप इस पार्ट को स्किप करना जाहें तो आप मेरे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा बेल लाइकन भी दबा लीजिए इससे आने मारी हार नहीं वीडियो को नोटिफकेशन आपको पहले से ही मिल जाता है और आप मुझे फेस्बूक इंस्टाग्राम और टिक टोक प अब जाते हैं उसके बाद हमने इसके अंदर एक कर दिया नहीं सब्समीचे प्यास को चोड़ कर देगा बलकि अपना प्यास का पहले पानी निकाल लीजिए वर्ना ना पेस्ट को जब हम जादा देर तक रखते है तो प्यास भी अपना पानी चोड़ देता है जिसकी अब इसको चोड़ की आड़ कर दिया आप तो अब तो आपको नदर आ चुके होंगे बेसिक अज़ा को अधिक जो हमने थे वह आट किया है यहनिकर गरह मसाला पावडर दनिया पावडर उसके बात सॉरी दनिया पावडर निगे उज़ें नहीं जबर्दस लगता है इसलि अब हमने क्या करने नियुक्त करना है उसके बाद हम बेल लेंगे उसको आपने जब बेल लेंगे इतना बिया वीडियो में कह दो आप दो कांटर नहीं नहीं आइग कांटर नहीं आएगा लेकिन ये चोटे तो आप चाहें तो नॉर्मल दूसरा गी भी यूज कर सकते हैं लेकिन देसी की से ने इसके अंदर बहुती जबदस टेस्ट रहेगा वैसे जब हम इस तरह के प्राठे बनाए अलुआ प्राठे तो इसके उपर मखन या देसी की एका तो अपना ही जईका होता है तो आप देस अपना अलग अलग स्टाइल होता है तो जैसे भी आपको अच्छा लगे आप वैसे बनाएगा लेकिन अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही जल्जी बहुत ही ज्यादा लेयर्स वाला और बहुत ही यमी सा प्राठा रेडी होगा यहां पे देखिए एक प कि रिबन 15-20 मिनिट के बाद हम इसको बेलना स्टार्ट होने लगे है और यह इतना सोफ्ट हुआ था ना कि अगर आप इसको सिंपल हाथों की मदे से भी प्रेस करेंगे ना तो यह बढ़ा होता जाएगा अब आपने पेस्ट इसके अंदर लिगा देना है तो पेस्ट को आ मैंने बिल्कुल अलग तरीके से बनाना था तो दोनों ना लच्छा प्राटे के अंदर जब हम पेस्ट इस तरह से लिगाएंगे ना दुबारा से फिर थोड़ा सा बेल लिजिए गा ताकि अच्छी तरह आपस में यह चीपक जाए उसके बाद आपने इस तरह से प्रेस कर लगा करें तो मुझे लाजमी प्रेंग बिताया करें ताकि मैं आपके लिए मजीद इस तरह के इस तरह के इस तरह के आती रहो तब देखिए हमने ना ओल डालके इसको दोनों तरफ से पकाते जाना है वैसे यहां पर भी आप देशी गी का यूज कर सकते हैं लेकिन मैंने यूज किया है उसके बाद देखिए क्रिस्पी होने तक हम इसको पकाते जाना है और याद रखिए है फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे क्योंकि जब हम फ्लेम को हाई रखते हैं तो उपर से तो कला राजे का प्यारा सा लेकिन अंदर से थोड़ा कच्छा रह सकता है यहां प जादा तर लोग अलोवारे प्राठी को चार के साथ कहते हैं लेकिन मैं असा बिल्कुल भी नहीं करती लेकिन अचार मेरा बिल्कुल परफेक्ट बना है और यह भी थोड़ा सा पकने वाला है यहां पर मैंने वीडियो के लिए यूज किया है चलिए आप भी रेसिपी किसी तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और अपना रखिए बहुत सारा ख्याल अला हाफीज